हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Kumar hero सर, और जैसा कि आपको पता है कि अभी मैं आप लोगों के लिए वेक्टर्स चैप्टर बता रहा था, जिसमें कि हम आपको 10.4 में जो भी थ्योरी का क्लास था विथ एग्जांपल्स हम आपको बता दिए थे कल के क्लास में। तो आज के इस क्लास में हम आपको बताएंगे ncert Exercise, जो आप लोग का Exercise 10.4 है उसका क्वेश्चन आंसर, ये class 12maths का है, ठीक है। तो चलिए एक एक क्वेश्चन से हम आपको स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हो सकता है कि आप क्वेश्चन बहुत सारा बना भी लिए होंगे, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, 12 प्रश्न है और इस 12 प्रश्न को आज हम कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए, पहला प्रश्न आप लोग के सामने में है कि यदि वेक्टर ए बराबर इतना है और वेक्टर बी बराबर इतना है, तो आपसे पूछा जा रहा था vector A cross vector B का मॉडुलस यानी मोड ज्ञात करना था। ये एक सिंपल सा सवाल है जो आप अगर कल के क्लास को देखे होंगे तो आप आसानी से बना भी लिए होंगे। इसको अंग्रेजी हिंदी दोनों में हम बताएंगे। जैसे यहाँ पे अंग्रेजी में आप एक बार देख लीजिए कि ये आपका आपको फाइंड करना है vector A cross vector B का मोड निकालना है यदि वेक्टर ए का मान दिए हुए हैं और वेक्टर बी का मान दिए हुए हैं। तो बस ये तो आप आसानी से बना सकते हैं, एक determinants के मेथड से आप इसको बना सकते हैं। चलिए इसको हम बनाकर आपको बताते हैं। संभवतः आप इस प्रश्न को बना ज़रूर लिए होंगे। देखिए सबसे पहले आपको याद दिलाते हैं कि vector A cross vector B को निकालने का एक फॉर्मूला आपको याद होगा, आई कैप जे कैप और यहाँ के कैप होता है, ठीक है। और वेक्टर ए का मान इसमें इस लाइन में रखा जाता है, वेक्टर बी का मान इस लाइन में रखा जाता है। वेक्टर ए का मान यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या है, वन माइनस सेवन और सेवन। वेक्टर बी का मान इसमें से रखा जाता है तो थ्री माइनस टू और टू। और उसके बाद इसको determinants के मेथड से जैसे झांका ताकी करते हैं वैसे आप कर सकते हैं। तो देखिए इसको झांका ताकी करते हैं, आई को झांकेंगे इसको, तो इस तरह से इसका कॉलम और ये रो डिलीट कर देते हैं कुछ इस तरह से, आपको याद होगा। <clears throat> तो minus seven seven minus two two, ठीक है। और यहाँ पे आपका माइनस में जे आता है, जे को भी डिलीट कर दीजिएगा। तो देखिए इसको डिलीट करेंगे तो कुछ इस तरह से डिलीट करते हैं, तो क्या बचता है one seven three one seven three और टू, ये बचेगा, ये डिलीट हो जाएगा। लास्ट में आपका प्लस में के आता है और के को डिलीट कर देते हैं, तो के को डिलीट करते हैं तो ऐसे डिलीट करेंगे तो क्या बच रहा है, देखिए one minus seven three minus two. अब इसका जो वैल्यू आएगा वही आपका ए क्रॉस बी का आंसर होगा। देखिए एक ये रहेगा जस के तस, गुना करेंगे तो माइनस सात दूना चौदह, बीच में आपको माइनस लेना होगा और ये माइनस में चौदह आएगा, लेकिन इसको आप प्लस में करेंगे क्योंकि माइनस पहले से होता है, ये माइनस चौदह आ रहा है तो प्लस हो जाएगा और ये माइनस जे रहेगा, इसको गुना करिए, ये एक है, ठीक है, एक में दो से तो दो रहेगा और सात या इक्कीस ऐसे। अब प्लस में के रहेगा, इसको गुना करिए तो माइनस दो, बीच में आपका माइनस होता है लेकिन ये माइनस सात है तो प्लस हो जाएगा, सात या इक्कीस यानी कि इक्कीस ऐसे लिखिएगा। अभी देखिए चौदह में से चौदह तो ये तो जीरो ही आ जाएगा, तो जीरो आई कैप इसको लिखिएगा। और दो में से इक्कीस घटाएगा तो माइनस उन्नीस आएगा, बट यहाँ माइनस है तो ये प्लस उन्नीस जे हो जाएगा। इक्कीस में से दो यह भी आपका उन्नीस के हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक तरह का आंसर हो गया, इसको हटा भी सकते हैं जीरो आई वाला को, तो एक ये तो आपको मिल गया कि vector A cross vector B, but वो आपसे पूछ क्या रहा था, देखिए आपसे पूछा जा रहा था कि ए क्रॉस बी का मोड निकालना है, तो चलिए इसका मोड निकालेंगे तो हम लिखेंगे vector A cross vector B का मोड। अब मोड का फॉर्मूला आपको पता होगा, X square plus Y square plus Z square होता है, ठीक है। अब एक्स का मान यहाँ पे जीरो का स्क्वायर, उन्नीस का स्क्वायर और उन्नीस का स्क्वायर लगा दीजिए, ठीक है। अब इसको जोड़िएगा तो क्या आएगा, उन्नीस के स्क्वायर एक सौ तीन कितना होता है, तीन सौ इकसठ होता है ना, या आप ऐसे भी लिख दीजिए नहीं, उन्नीस के स्क्वायर उन्नीस के स्क्वायर दो बार, तो दो गुने उन्नीस के स्क्वायर डायरेक्ट है, और उन्नीस के स्क्वायर मतलब एक उन्नीस बाहर निकल जाएगा, यानी कि फाइनल आपका आंसर आएगा उन्नीस रूट दो, ये आपका आंसर है, ठीक है। कैसे भी निकाल सकते हैं इसको, दोनों को जोड़िए वर्गमूल करके निकालिए तो आपका इतना आंसर आ जाएगा, नहीं तो आप सिंपल सी बात है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर आप जानते हैं ना, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या होता है, तो इसको हम नहीं लिख सकते हैं टू एक्स स्क्वायर ऐसे करके, और एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स निकल जाएगा, रूट अटक जाएगा, ठीक है। तो ये पहला सवाल का आंसर है जो आप संभवतः बना जरूर लिए होंगे, ठीक है। अब हम आपको ले चलते हैं सवाल नंबर दूसरे के तरफ। सवाल नंबर दूसरा को एक बार हिंदी इंग्लिश हिंदी में पहले देख लेते हैं। देखिए कि सदिश vector A vector plus vector B और vector A minus vector B की लंब दिशा में मात्रक सदिश निकालना है। ये देखिए यही चीज़ है, लंब दिशा में मात्रक सदिश निकालना है, जहां वेक्टर ए पता है और वेक्टर बी पता है। तो इसमें पूछ क्या रहा है इस चीज़ को आप याद कीजिए। जब हम क्रॉस प्रोडक्ट कल के क्लास में हम आपको बता रहे थे कि ए क्रॉस बी होता क्या है, तो याद होगा तो आपको फ़ायदा बहुत जल्दी करेगा। जैसे देखिए vector A plus vector B और vector A minus vector B के लंब दिशा में, तो इस पर और इस पर दोनों पर लंब दिशा में पूछ रहा है, लंब है तो इस पर भी लंब है, इस पर भी लंब है, तो इस पर और इस पर दोनों पर लंब होता है, इसका क्रॉस होता है। जैसे हम आपको एक बार याद दिला देते हैं अंग्रेजी में, पहले देखिए, find a unit vector perpendicular to each of the vector, इस पर भी परपेंडिकुलर है और इस पर भी परपेंडिकुलर है, वेयर ए एंड बी देले हैं। तो आप याद कीजिए कल हम आपको बताए थे कि वेक्टर ए जो है ऐसे देखिए, ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, आइए दोनों पर जो परपेंडिकुलर वेक्टर होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ए क्रॉस बी बोलते हैं। कल हम आपको बताए थे, आपको याद होगा कि वेक्टर ए और वेक्टर बी अगर देले है, दोनों के बीच एंगल कोण थीटा है, तो इन दोनों पर लंबवत जो सदिश होता है उसी को हम लोग ए क्रॉस बी बोलते हैं। अगर आप ए क्रॉस बी निकालते हैं इसका मतलब ही वो यह होता है कि यह ए पर भी लंब है और बी पर भी लंब है। और कल हम आपको एक छोटा सा ऑब्जेक्टिव सवाल भी पूछे थे कि ऐसे याद कीजिए, ए डॉट आपसे पूछा गया था ए क्रॉस बी का मान क्या होगा, फिर पूछा गया था B dot B dot A cross B का मान क्या होगा, पूछा गया था ना लास्ट में दो ऑब्जेक्टिव। तो देखिए यहाँ पर आप ये समझिए कि वेक्टर ए और ए क्रॉस बी एक दूसरे पर है क्या, लंबवत है। तो जब लंबवत होता है यानी परपेंडिकुलर होता है, दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, जीरो होता है। तो दोनों का आंसर आपको जीरो जीरो बताना था, क्योंकि देखिए ए क्रॉस बी जो है ए पर भी परपेंडिकुलर होता है और बी पर भी परपेंडिकुलर होता है, इसलिए दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो आता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे क्या कह रहा है, थोड़ा ए और बी ना कह के वो कहा है ए प्लस बी और ए माइनस बी पर परपेंडिकुलर निकालना है। तो आप क्या करिए, मान लीजिए कोई वेक्टर ई ए ऐसा है, E A plus A plus B है और एगो ई वेक्टर है ए माइनस बी है, ठीक है, मान लेते हैं थोड़ा देर के लिए। अब आप बताइए दोनों पर परपेंडिकुलर वेक्टर तो एक खड़ा वेक्टर ही होगा, आई क्या होगा, इस पर और इस पर परपेंडिकुलर मतलब इसका और इसका क्या क्रॉस प्रोडक्ट, यानी कि आपको निकालना होगा ए प्लस बी का क्रॉस और ए माइनस बी, ऐसे, तब ये वेक्टर निकल जाएगा, ये निकल जाएगा। और इस, इस, इसके दिशा में देखिए find a unit vector, unit vector भी निकालना है, perpendicular to each of the vector इतना और इतना, इस, ये तो हम निकाल दे कि भाई इसके ये दोनों पर लंबवत आ गया, लेकिन इस लंबवत सदिश अब इसका हमको क्या निकालना पड़ेगा, यूनिट वेक्टर। मान लीजिए कोई ना कोई वेक्टर के रूप में आएगा तो इसका यूनिट आप निकालने के लिए क्या करते हैं, यूनिट का आपको याद होगा कि उसके मोड से भाग दे देते हैं। जैसे एन का निकालना हो तो हम क्या करेंगे, वेक्टर एन बटा मोड ऑफ वेक्टर एन बाद में निकाल देंगे। तो सबसे पहला काम आपको ए प्लस बी पता करना, ए माइनस बी पता करना, तो ए देले है बी देले है तो ये तो दोनों निकल जाएगा। ये दोनों का अपन जो आंसर आएगा उसका क्रॉस निकालेंगे और तब उसका यूनिट वेक्टर आपको निकालना पड़ेगा। चलिए ये हो गया डिटेल्स जानकारी के तौर पे इस क्वेश्चन में क्या कह रहा था ये हम आपको समझा है। अब हम आपको बनाकर बताते हैं। तो देखिए थोड़ा सा ये लंबा बनेगा, आप धैर्यपूर्वक समझिएगा। देखिए वेक्टर ए और वेक्टर बी का मान अगर आपसे पूछा जाए तो क्या आप ए और बी को जोड़ सकते हैं डायरेक्ट? अगर जोड़ सकते हैं तो जोड़िए, तीन और एक चार, दो आ दो चार, ये तो आप जोड़ सकते हैं, दो और दो ये तो बेचारा कट गया तो जीरो इंटू के कैप हम लिख देते हैं क्योंकि एक प्लस है और एक माइनस है। हिंदी में भी आप देख लीजिए, अंक में गड़बड़ी ना हो जाए। देखिए तीन दो दो और एक दो और माइनस दो, ठीक है, ये देख लीजिए तीन एक चार, दो आ दो चार, आ, ये तो कट ही जाएगा, ठीक है। तो हम ए प्लस बी निकालिए, अब निकालते हैं ए माइनस बी। अब ए माइनस बी क्यों निकालते हैं, क्योंकि ये और ये इस पर और इस पर परपेंडिकुलर आपको निकालना है, ठीक ना। तो इसको इस बार घटाना होगा, इसमें से इसको घटाइए, तो तीन में से एक घटाइएगा तो दो, आ दो में से दो घटाइएगा तो ये बेचारा जीरो इंटू जे बचेगा, मतलब कट जाएगा ना। और दो में से ही घटाएंगे तो ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा क्योंकि घटेगा, तो दो आ दो कितना हो जाएगा चार के कैप, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। अब आप बताइए क्या हम इस पर परपेंडिकुलर वेक्टर निकालने का मतलब क्या है कि दोनों का क्रॉस निकालेंगे, दोनों का क्या निकालेंगे, क्रॉस निकालेंगे। और क्रॉस ही यह बताता है कि vector A A plus B और वेक्टर ए माइनस बी पर परपेंडिकुलर है। तो इसको क्रॉस निकालने का आपको याद होगा डिटर्मिनेंट के मेथड से निकालते हैं। तो डिटर्मिनेंट में हम क्या लिखते हैं, आई जे और के। ये बात समझ में आ गया ना, ए प्लस बी और ए माइनस बी पर परपेंडिकुलर वेक्टर को ही हम लोग इसका क्रॉस बोलते हैं। तो हम इसका क्रॉस निकाल रहे हैं, उसके बाद इसका मोड निकाल देना है, है ना। देखिए तो सबसे पहले आई जे के लिख दिए। अब आपको करना क्या है, ए प्लस बी का जो मान है इसमें रखिएगा और ए माइनस बी का मान इसमें रखना है। तो देखिए ए प्लस बी का मान यहाँ आप लाए हैं चार चार जीरो, इसमें लाए हैं कितना दो जीरो और चार। क्या आप इसका मान निकाल सकते हैं? निकाल तो आप सकते ही हैं बिल्कुल। चलिए निकाल के बताते हैं। आई, इसको डायरेक्ट आप झांका ताकि ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चार चौके सोलह माइनस जीरो डायरेक्ट लिखे हैं, आप समझ सकते हैं, उम्मीद है आपको ये समझ में आता होगा। आई कैप को झांकेंगे ऐसे, डिलीट करेंगे तो क्या बच रहा है, देखिए इसको तिरछा तिरछे गुना करिए, चार चौके सोलह माइनस जीरो, ठीक। अब जे को लिखेंगे तो जे को झांकेंगे तो देखिएगा जे को झांकते हैं तो ऐसे डिलीट ऐसे डिलीट, जो बच रहा है उसका तिरछा तिरछे गुना करिए तो चार चौका सोलह माइनस जीरो, यह भी सोलह माइनस जीरो ही आएगा, और प्लस में के कैप। अब के को झांकेंगे तो इसको देखिए ऐसे झांकिए, अब बताइए तिरछा तिरछी गुना कीजिए तो चार में जीरो से तो जीरो और चार दूनी आठ, तो यानी जीरो माइनस आठ। अब आप बताइए कितना आएगा, सोलह आई कैप और ये आ जाएगा माइनस सोलह जे कैप, क्योंकि सोलह में से जीरो घटाएंगे तो माइनस तो रहेगा और जीरो में से आठ घटाएंगे तो माइनस में आठ के कैप। तो इससे आपको ये पता चला कि दोनों का क्रॉस आ गया, तो ये एक वेक्टर निकला, लेकिन आपको इसका यूनिट वेक्टर निकालना था। यूनिट वेक्टर निकालने के लिए इसके मोड से आपको इसमें भाग देना होगा। तो ऐसा करिए इसका मोड निकाल लीजिए, ठीक है, या आप इसको किसी वेक्टर के नाम से मान लीजिए, इसको आप मान लीजिए वेक्टर एन का, वेक्टर क्या मान लीजिए एन, इसको लेट कर लीजिए, ठीक है। इसको हम क्या मान लिए, एन वेक्टर मान लिए, और इसका यूनिट वेक्टर निकाल देना, तो इसका मोड निकाल दीजिए, ठीक है। मोड निकालने का मतलब सोलह के स्क्वायर माइनस सोलह के स्क्वायर माइनस आठ के स्क्वायर, बताइए कितना आएगा, सोलह के स्क्वायर सोलह के स्क्वायर हो जाता है, सोलह के स्क्वायर दो सौ छप्पन प्लस दो सौ छप्पन प्लस चौंसठ। अभी सबको जोड़ेंगे तो देखिए छप ये हो गया पाँच सौ बारह, ठीक है, पाँच सौ बारह प्लस चौंसठ जोड़ेंगे तो कितना आता है, ये हो गया चार दो छः, छः एक सात, पाँच सौ छिहत्तर। ये हमें लगता है कि चौबीस आ जाना चाहिए, चौबीस का स्क्वायर करके देख लीजिए, चार के स्क्वायर सोलह, चार दूनी आठ दूना सोलह, एक सत्रह के साथ हासिल एक चार एक पाँच, बिल्कुल सही है। तो चौबीस आया, तो लास्ट में आपको निकालना है unit vector, unit perpendicular, unit perpendicular vector, unit perpendi perpendicular vector पर यूनिट परपेंडिकुलर मात्रा, लंबवत मात्रक सदिश, लंबवत मात्रक सदिश, लंबवत मात्रक सदिश। तो मात्रक सदिश निकालने के लिए आपको क्या करते हैं, एन कैप निकालते हैं और इसका वेक्टर एन बटा मोड ऑफ वेक्टर एन ऐसे लगाते हैं। एन का एन वेक्टर एन मतलब जिसको आप ये निकाल के लाए क्रॉस वाला, यही है, इसका इसका क्रॉस जो निकाले हैं इसको मान लिए थे एन इसको, ठीक है। हाँ तो लिख दीजिए यहाँ सोलह आई कैप माइनस सोलह जे कैप माइनस आठ के कैप, और बटा में आप कितना लटकाइएगा, चौबीस, बटा में कितना लटकाइएगा, ई एन कैप का मान चौबीस है। सब में आप भाग दे दीजिए, इसको आप चाहे तो काट सकते हैं, इसको काटेंगे तो सोलह ऐसे सबको लटका दीजिएगा या आप छोड़ दीजिए, लटका के काट के आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है, मिला सकते हैं ना भाई, इतना सोलह बटा चौबीस, सोलह बटा चौबीस, आठ बटे चौबीस तो कटेगा, और जो काटेगा काट दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इतना तो आप लटका सकते हैं ना, नहीं तो आप चलिए हम भाग दे देते हैं, इसमें भाग देंगे तो देखिए आठ दूना सोलह, आठ तिरी चौबीस, तो आप लिख सकते हैं दो बटे तीन आई कैप, इसमें भाग दीजिएगा तो आठ दूना सोलह और आठ तिरी चौबीस तो दो बटा तीन जे कैप, और इसमें भाग दीजिए आठ तिरी चौबीस तो एक बटे तीन के कैप, ऐसे। और एक और चीज़ याद रखिएगा, एन कैप क्या यूनिट वेक्टर है, तो यूनिट वेक्टर आपको पता होगा, हम आपको बताए थे ऐसे वेक्टर ए वेक्टर बी, याद कीजिए थोड़ा सा, ये, ये होता है एन कैप, और इसका एक इधर भी आता है यूनिट वेक्टर एन कैप, ये निगेटिव आएगा, तो दो, दो आंसर आप लिख सकते हैं, एक पॉजिटिव भी और एक निगेटिव भी। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, प्लस माइनस लगा के भी आप आंसर बोल सकते हैं, या आप एक, एक आंसर भी लिख सकते हैं, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा कि ये आंसर ये आपका प्लस माइनस में आपको ध्यान देना है कि दो आंसर आपका चलेगा, इस पर ये खड़ा है, यह भी खड़ा है, ये उल्टा भी खड़ा होता है तो ये निगेटिव वेक्टर होता है, बट है तो यूनिट वेक्टर ही, क्योंकि इसका दोनों का परिमाण तो एक ही आएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आप प्लस माइनस भी दे सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। चलिए उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गया होगा। तो अब हम आपको ले चलते हैं अगले नंबर प्रश्न पर। देखिए अगला जो प्रश्न आप लोग के सामने है, थोड़ा पहले एक बार हिंदी में देख लीजिए। यदि एक मात्रक सदिश, यहाँ पर भी मात्रक सदिश के बारे में बात किया गया है, मात्रक सदिश वेक्टर ए आई के साथ पाई बाई थ्री, जे के साथ पाई बाई फोर और के के साथ एक न्यून कोण थीटा बनाता है, तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए और इसकी सहायता से वेक्टर ए के घटक भी ज्ञात करना है। तो सबसे पहले बात समझिए, कोई एक यूनिट वेक्टर है जो आई के साथ पाई बाई थ्री कोण बनाता है, जे के साथ पाई बाई फोर और के के साथ थीटा बनाता है। इतना चीज़ हमको दिए हुए हैं। देखिए अंग्रेजी में देखिए, if a unit vector vector A makes angle pi by three with I, pi by four with J and acute angle theta with K, then find the value of theta and hence the component of vector A. तो सबसे पहले हम आपको एगो बात याद दिलाते हैं कि आप याद कीजिए थोड़ा सा, आपको ये एक्सिस के बारे में पहला दिन ही हम आपको बताए होंगे। ये एक्स एक्सिस होता है, वाई एक्सिस होता है, जेड एक्सिस होता है, और ये इसके दिशा में आई कैप है, इसके दिशा में जे कैप है और इसके दिशा में के कैप है, याद है ना। और एक कोई वेक्टर ऐसा आपको निकालना, मान लीजिए वेक्टर ए है, ये क्या है, वेक्टर ए है, और इस ये वेक्टर ए क्या है, तो ये यूनिट वेक्टर है। वेक्टर ए क्या है, एक यूनिट वेक्टर है जो इसके साथ आई के साथ कितना कोण बनाता है, तो पाई बाई थ्री कहा है, देखिए, है ना। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको अल्फा मान लेते हैं, वाई के साथ ही कितना बना रहा है, बीटा मान लेते हैं, और जेड के साथ कितना बना रहा है, गामा बना रहा है, ऐसे, ठीक है। तो आपको याद दिला देते हैं, एक फॉर्मूला आप पढ़े होंगे, इसका डायरेक्शन कोसाइन क्या होता है, cos alpha cos beta cos gamma होता है। तो आप क्या करिएगा, यहाँ पे आप वेक्टर ए लेट करिएगा, लेट वेक्टर ए बराबर cos alpha i cap cos beta J cap और plus cos gamma K cap. अब ऐसा क्यों माने हैं, क्योंकि देखिए शुरू में ही कहा है कि ये यूनिट वेक्टर है, वेक्टर ए क्या है, यूनिट वेक्टर है। तो याद कीजिए यूनिट वेक्टर का हम एक फॉर्मूला आपको पहले याद दिला देते हैं, वेक्टर ए बटा मोड ऑफ वेक्टर ए, याद होगा यूनिट वेक्टर। अब ये कोई वेक्टर है तो इसका एक फॉर्मूला आप ऐसे भी पढ़ेंगे, X I cap plus Y J cap plus Z K cap मान लेते हैं, ये कोई वेक्टर है। और इसके मोड मतलब क्या भाग देते हैं, root under X square plus Y square plus Z square, याद आ रहा है। और इसमें सब में अगर हम भाग देंगे तो आपको मिलता है एक्स बटे रूट अंडर आई कैप, वाई बटे रूट अंडर जे कैप और जेड बटे रूट अंडर के कैप, याद आया। और इस ये रूट अंडर समझ रहा है ना, ये वाला है, इसमें नहीं हटेगा इसलिए थोड़ा सा शॉर्ट में लिखे, ठीक। अब ये जो मान होता है इसी को हम लोग कॉस अल्फा बोलते हैं, इसको हम लोग कॉस बीटा बोलते हैं, और ये चीज़ हम आपको बताए होंगे स्टार्टिंग क्लास में, ये वाला। तो इससे आपको क्या मिलता है, ए कैप वेक्टर ए का मान एक फार्मूला के रूप में आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। जब अगर आपको कहा जाए कि अल्फा आई के साथ अल्फा कौन बनाता है, बी के जे के साथ बीटा कौन बनाता है और के के साथ गामा कौन बनाता है, तो वेक्टर ए का मान ये लिख सकते हैं जब यूनिट वेक्टर होगा तब। याद रखिएगा वेक्टर ए बराबर इतना कब लिख सकते हैं, जब यह यूनिट वेक्टर हो। कौन वेक्टर हो, यूनिट वेक्टर, तभी आप लिख सकते हैं, क्योंकि यूनिट वेक्टर का ही निकालते हैं तो फार्मूला ऐसा आता है ना, कोई और वेक्टर का आप ऐसे मत लिखिएगा, ठीक। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर आप देखिएगा तो फाइंड अ यूनिट, देखिए if यूनिट वेक्टर ही कहा है जो एंगल बना रहा है किसके साथ, आई के साथ कितना बना रहा है पाई बाई थ्री, जे के साथ पाई बाई फोर और के के साथ थीटा बना रहा है। तो हम क्या करते हैं, पहले अल्फा बीटा गामा मान लेते हैं, तो ये वेक्टर ए तो मान लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई दे रहा होगा कि वेक्टर ए बराबर ये अल्फा मतलब एक आई के साथ है ना, आई आई के साथ अल्फा है, देखिए बीट जे के साथ बीटा है और के के साथ गामा है, ये के कैप है। अब आप बताइए अल्फा के मान कितना दिए हुए हैं, पहला तो दिए हुए हैं, पहला तो आपका पाई बाई थ्री है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं cos pi by three I cap, cos beta के मान pi by four J cap और कॉस गामा, गामा के मान थीटा इंटू के कैप, ये ऐसा आप लिखेंगे। अब आप बताइए क्या इसका मान आपको पता है, तो चलिए मान बताइए, इसको हम क्या लिख सकते हैं, cos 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 cos, जल्दी बताइए, साठ डिग्री, और कॉस साठ सैंतीस के बराबर होता है तो एक बटा दो आई कैप, कॉस पैंतालीस एक बटा रूट दो जे कैप और प्लस में ये थीटा, और ये थीटा तो नहीं पता है तो ये छः के दस, इसको समीकरण एक मान लीजिए, ठीक है। तो इससे आपका वेक्टर ए तो निकल गया, लेकिन यहाँ पे मान नहीं निकल रहा है कॉस थीटा, ये थीटा का मान भी आपसे पूछ रहा है, तो आप बताइए ये कौन वेक्टर है, चूंकि vector A is a unit vector, कौन वेक्टर है, यूनिट वेक्टर मतलब मात्रक सदिश है, कौन सदिश है? मात्रक सदिश है। और अगर मात्रक सदिश है तो आप बताइए कि इसका मॉडुलस क्या होगा? वन होगा। और मॉडुलस मतलब इस सब का स्क्वायर कर दीजिए। मॉडुलस क्या होता है? ऐसे वन बाई टू का स्क्वायर है ना, मापांक रूट अंडर करके भी आप लिख सकते हैं, एक बटा रूट दो का स्क्वायर कॉस थीटा का स्क्वायर बराबर वन लिखिएगा, ठीक है। ऐसे आप रूट भी लगा ही दीजिए, ना तो हदर जाइएगा कहीं तक, ठीक है। आप दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो एक बटे ई तो रूट उधर चला जाएगा, इधर एक का स्क्वायर एक ही होता है, ये आपका एक बटा दो रहेगा और कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक का स्क्वायर एक रहेगा। अब इसे आपको कॉस थीटा का मान निकालना है तो आप वन ये सबको उधर लाइए तो एक बटा चार माइनस एक बटा दो, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर लघुत्तम चार, ठीक है। अभी चार से गुना चार एकम चार और ये दो घटाइए तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर चार में से दो एक तीन हो जाएगा तो एक बटे चार, ठीक है। एक बटे चार स्क्वायर हटाएंगे तो प्लस माइनस रूट चढ़ा देंगे तो ये यानी कि एक बटा दो आ जाएगा, ठीक है। स्क्वायर है तो हटाएंगे तो एक बटा दो आ जाएगा। तो इससे आपको यह पता चला कि कॉस थीटा का मान अगर एक बटा दो है तो आप बताइए कि थीटा का मान क्या होगा। कै डिग्री का मान एक बटा दो होता है तो ये तीस साइन में तीस होता है और कॉस में साठ होता है। साठ को हम लोग लिखते हैं पाई बाई थ्री, ठीक है। साठ को कितना लिखते हैं? Pi by three. अब इससे आपको ये पता चला, एक आंसर तो आपको समझ में आ गया कि भाई थीटा के मान पाई बाई थ्री आना चाहिए। तो देखिए जैसे ही थीटा के मान यहाँ पे पाई बाई थ्री आया, या आप कॉस थीटा का मान भी निकल गया है, यहाँ पे आप इस समीकरण दो मान सकते हैं, कॉस थीटा का मान भी निकल गया और थीटा का मान भी। तो आप क्या करिए, कॉस थीटा का मान यहाँ पे आप रख सकते हैं कंपोनेंट वेक्टर ए निकालने के लिए। तो लास्ट में आप लिखिएगा, इसीलिए वेक्टर ए बराबर कितना था, एक बटा दो आई कैप, एक बटा रूट दो जे कैप और प्लस में कॉस थीटा के कैप, यही था ना, एक बार देख लीजिए यहाँ पे, है ना। अब इसमें आप मान भी रख सकते हैं, एक बटा दो आई कैप, एक बटा रूट दो जे कैप और plus cos theta, cos theta के मान आपको दिखाई दे रहा है एक बटा दो के कैप, और ये आपका फाइनल आंसर आया, ठीक है। तो आप याद रखिए यहाँ पे दो गो सवाल पूछ रहा था, एक बार थोड़ा सा याद दिला देते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको लगा होगा, बड़ा प्रश्न है इसलिए, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर हो जाओ, देखिए कि आई के साथ यहाँ पे कह रहा था पाई बाई थ्री और जे के साथ पाई बाई फोर और के के साथ थीटा बना रहा। तो जैसे ही यूनिट वेक्टर अगर कभी कहा जाए और आई के साथ जे के साथ के के साथ एंगल बनाए तो आप यूनिट वेक्टर का ये फार्मूला यूज करिएगा, cos alpha I cap plus cos beta J cap plus cos gamma K cap. और इसमें अल्फा बीटा का मान दिए हुए था, गामा का मान थीटा दिए हुए था, और ये एक वेक्टर तो हमें प्राप्त हो गया, लेकिन ये यूनिट वेक्टर है तो इसका मॉडुलस भी एक आएगा, तो इससे हम आसानी से थीटा का मान निकाल लिए। जब थीटा निकल गया या कॉस थीटा निकल गया तो यहाँ पे आप रख सकते हैं, थीटा भी रख सकते हैं, यहाँ पाई बाई थ्री रखिएगा तो ये फिर आपका वन बाई टू ही देगा। तो इस तरह से आपका ये फाइनल आंसर है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये समय लगने वाला प्रश्न है, आप आराम से इसको एक बार खुद से बनाने का प्रयास ज़रूर करिएगा, ठीक है। फिर से अब हम आपको ले चलते हैं सवाल नंबर चार की तरफ। देखिएगा सवाल नंबर चार क्या कर रहा है कि so that vector A minus vector B cross vector A plus vector B बराबर two into vector A cross vector B का मान आपको निकालना है, ठीक है। हाँ चलिए देखिए इसको अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम एल एच एस लिखते हैं। ये सवाल हम आपको कल के क्लास में भी आपको बताए थे, संभवतः आप लोगों को याद होगा। देखिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि एल एच एस आपके पास क्या है, ए माइनस बी, बीच में क्रॉस है ए प्लस बी, ठीक है। तो आप याद कीजिए इसको कुछ नहीं, ब्रैकेट तोड़िए आपको समझ में आएगा। इसमें ए में ए से करेंगे तो ए क्रॉस ए, ए में बी से करेंगे तो प्लस है ना, तो ए क्रॉस बी, इसमें ऐसे गुना करिएगा तो बी क्रॉस ए माइनस है तो माइनस देना होगा, और इसमें करिएगा तो plus minus minus B cross B, ये सही है। बस हम कुछ नहीं किया, अभी हम ब्रैकेट तोड़ दिए। अब यहाँ से आपको एक फॉर्मूला की जरूरत पड़ेगा जो आपको याद होना चाहिए ही चाहिए। याद कीजिए ए क्रॉस ए का मान क्या होता है, बी क्रॉस बी का मान क्या होता है, और ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में क्या क्या दोनों बराबर होता है कि नहीं। देखिए आपको ये याद दिला देते हैं, एक सेम वेक्टर का क्रॉस हम आपको बताए थे कि जीरो होता है, तो ए क्रॉस ए रहे चाहे बी क्रॉस बी रहे चाहे सी क्रॉस सी, क्या होता है, जीरो होता है। और ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर नहीं होता है। ये बराबर करने के लिए आपको किसका साइन पर जान लगाना पड़ता है, माइनस का, क्योंकि दोनों एक दूसरे के विपरीत होता है। तो बताइए यहाँ पर ए क्रॉस ए का मान क्या लिखेगा, जीरो। ए क्रॉस बी आप छोड़ दीजिए। और देखिए ये जो माइनस बी क्रॉस ए है, ये जो माइनस बी क्रॉस ए, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए क्रॉस बी भी प्लस में लिख सकते हैं। इसको ऐसे उलट देंगे तो प्लस में हो जाएगा। देखिए बी ए था, यहाँ पर हम ए क्रॉस बी कर दिए तो माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा, क्योंकि देखिए बी क्रॉस ए किसके बराबर होता है, प्लस ए क्रॉस बी के, और इसका मान तो आप समझते हैं कि जीरो। तो सोचिए ए क्रॉस बी और ए क्रॉस बी कै बार, दो बार तो लिख सकते हैं, दो इंटू ए क्रॉस बी, और ये आपका सिंपल सा आर एच एस है। और यही दो नंबर का सवाल बहुत बार पूछा जा चुका है, इसलिए आप इसको एक बार देख लीजिएगा, कोई बड़ा सवाल नहीं है, बस आपको ये जो बेसिक फॉर्मूला हम आपको बताए होंगे वो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो चार बड़ी आसान था। अब आते हैं हम, हम पाँच नंबर सवाल की तरफ। एक बार सवाल अपने हिंदी बुक में भी देख लीजिए कि लैम्डा और म्यू ज्ञात करना यदि वेक्टर इतना क्रॉस इतना बराबर जीरो वेक्टर है, ठीक है। तो देखिए इतना और इतना का क्रॉस जीरो वेक्टर है, तो आपको बताना है कि लैम्डा का मान और म्यू का मान क्या होगा। ये अभी सिंपल सा सवाल है क्योंकि बीच में क्रॉस है, तो क्रॉस का मतलब आप समझते हैं कि एक डिटर्मिनेंट होता है और बराबर के बाद आपको जीरो लिख देना है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं आई कैप, जे कैप और के कैप, ठीक है। और ये जो पहला वेक्टर मान लीजिए ये है और ये भी है, सिंपल सी बात है, ये टू सिक्स और सत्ताईस, और यहाँ क्या है वन लैम्डा और ये है आपका म्यू, और इसको बना के आपको निकालना है। चलिए निकालते हैं, ध्यान से देखिएगा। इसको हम क्या करेंगे, झांका ताकी करेंगे। आई आई झांकिए आराम से, ऐसे लिख देते हैं एक लाइन झाँक के, ऐसे झाँकेंगे डिलीट डिलीट, छः सत्ताईस लैम्डा और म्यू माइनस जे कैप, और इसको डिलीट करिए जे कैप, डिलीट डिलीट, ये सब आता है ना, आता ही होगा, नहीं तो आप लोग भूल जाइएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। ये के कैप ऐसे डिलीट, ये डिलीट करेंगे तो क्या बचेगा, टू सिक्स वन लैम्डा बराबर जीरो वेक्टर। अब आप बताइए इसको हम लोग आगे बढ़ाएंगे तो क्या बनेगा, गुना करिए तो छः में म्यू से तो छः म्यू माइनस सत्ताईस लैम्डा, इसको गुना करेंगे तो टू म्यू माइनस सत्ताईस, और इसको गुना करेंगे तो टू लैम्डा माइनस सिक्स अब बराबर जीरो वेक्टर। अब इसी को आप बताइए, इस जीरो वेक्टर को आप तुलना करने के लिए आप ऐसा लिख सकते हैं, इस जीरो को आप ऐसे लिख दीजिए zero I cap zero J cap और प्लस में जीरो के कैप। ऐसा लिख, ऐसा क्यों लिखे हैं, कारण बताते हैं कि इससे आपको तुलना करना पड़ेगा। कंपेयर जब करिएगा तो आई के साथ आई वाला को, जे के साथ जे वाला को और के के साथ के वाला को, तो कंपेयर करिएगा तो ये आई के साथ कितना है, सिक्स म्यू माइनस सत्ताईस लैम्डा बराबर कितना लिखेगा यहाँ जीरो है तो जीरो, इस समीकरण एक बना, ठीक है। फिर सोचिए जे वाला यहाँ कितना है, टू म्यू है और माइनस सत्ताईस है, लेकिन ये माइनस में है तो आपको माइनस ऐसे देना पड़ेगा, ठीक है, और बराबर के बाद जीरो। फिलहाल माइनस देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि जीरो इधर आएगा तो माइनस ही में रहेगा। एक और ई वाला के वाला को के के साथ तो टू लैम्डा माइनस सिक्स, यह भी आपका जीरो है तो जीरो, और इस समीकरण तीन आ गया। अभी समीकरण एक दो तीन को आप किसी भी तरह से सोल्व करने का प्रयास करिए और इससे आपको लैम्डा और म्यू का मान आ जाएगा। तो बताइए समीकरण एक में तो लैम्डा भी है और म्यू भी है, तो मान तो निकलेगा नहीं। समीकरण दो ठीक है, म्यू का मान इससे निकल जाएगा और इससे आपका लैम्डा का मान निकल जाएगा। जब लैम्डा और म्यू निकल जाए तो आपको चेक भी करना होगा कि इस समीकरण को सेटिस्फाइड कर रहा है कि नहीं। तो ऐसा करते हैं हम समीकरण दो से और समीकरण तीन से निकालते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग लिखते हैं समीकरण दो से, समीकरण दो से तो माइनस में क्या है टू म्यू माइनस में सत्ताईस बराबर जीरो है। एक बार देखिए माइनस में देखिए माइनस टू म्यू माइनस सत्ताईस बराबर जीरो। अब इसे आप बताइए क्या आप लैम्डा का म्यू का मान निकाल सकते हैं, माइनस है तो उधर भी ले जा सकते हैं, तो टू म्यू माइनस सत्ताईस बराबर जीरो ही रहेगा। तो इससे टू म्यू बराबर कितना आएगा सत्ताईस, इसे म्यू का मान आप बोल सकते हैं सत्ताईस बटे दो आया। एक और समीकरण हम लोग तीन से निकालते हैं, समीकरण तीन से निकालेंगे तो समीकरण तीन आपके पास क्या है two lambda minus six, two lambda minus six, तो टू लैम्डा माइनस सिक्स बराबर जीरो है, तो इससे आपका लैम्डा का मान निकल जाएगा, लैम्डा का मान थ्री आया। अब रही बात कि आंसर तो आपका निकल गया, लेकिन आपको ये चेक भी करना पड़ेगा कि क्या वाकई में ये जो दोनों आंसर है वो सेटिस्फाइड कर रहा है कि नहीं इस समीकरण एक को।
सिक्स म्यू माइनस सत्ताईस लैम्डा। तो आप चेक भी कर लीजिएगा इसका, थोड़ा सा आ, चेक भी कर लीजिएगा समीकरण एक में रख के आपको, ठीक है, आ, टेस्ट आप कर लीजिएगा इस तरह से। सत्ताईस बोले सिक्स म्यू माइनस सत्ताईस लैम्डा बराबर ज़ीरो। अब इसमें देखिए थोड़ा छः म्यू का मान आपका सत्ताईस बटे दो है, सत्ताईस लैम्डा का मान तीन है बराबर ज़ीरो। इसको कैलकुलेट करिएगा तो देखिए कटेगा दो तिहाई छः तो सत्ताईस तिहाई इक्यासी ऐसे करके, ठीक है, सत्ताईस तिहाई इक्यासी और ये माइनस सत्ताईस तिहाई इक्यासी बराबर जीरो। तो इससे आपका क्या है, जीरो बराबर जीरो, ये ट्रू है। इसका मतलब यह है कि आपका ये जो लैम्डा का मान है और म्यू का मान है वह आपका राइट आंसर है, ठीक है। आप चेक भी कर सकते हैं, चेक इसलिए किया जाता है कि आपका मान गलत ना हो, ऐसे मान आपका ये दोनों परफेक्ट और सही आंसर है, ठीक है। तो पाँच नंबर समझ गए होंगे क्योंकि ज़्यादा कुछ भारी था नहीं, बस आपको एक डिटर क्रॉस निकालने का मतलब है डिटर्मिनेंट निकाल के और इसको कंपेयर कर देना था। जीरो वेक्टर है तो zero i cap zero j cap zero k cap, और कंपेयर करके आपको लैम्डा और म्यू का मान निकाल देना था, ठीक है। आइए अब अगले प्रश्न पर आते हैं। आपका अगला प्रश्न आप लोग के सामने में ये है, सिक्स नंबर, एक बार अंग्रेजी में देखिए, हम हिंदी में दिखाते हैं। दिया हुआ है कि ए डॉट बी अगर जीरो के बराबर है और ए क्रॉस बी भी जीरो के बराबर है, ए और बी के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं। चलिए कुछ निष्कर्ष तो निकलेगा ही। Given that A dot B, चलिए देखिए ए डॉट बी जीरो कह रहा है, ठीक है भाई, ए डॉट बी जीरो, ठीक है, इसको अच्छा, और ए क्रॉस बी भी जीरो है, तो आप याद कीजिए वह दिन, कौन दिन, जब हम आपको बताए थे कि ए डॉट बी अगर जीरो है तो क्या-क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है। हो सकता है ए का मान जीरो हो, या हो सकता है बी का मान जीरो हो, या हो सकता है कि ए और बी जो है वह परपेंडिकुलर हो बी पर। याद आया कि भूल गए? डॉट अगर जीरो है तो ये जरूर याद होगा कि ए और बी एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होता है, या हो सकता है एकरो मान जीरो हो, एकर जीरो होगा तो यो जीरो आंसर आएगा, एकर जीरो होगा तो यो गुना करेंगे तो जीरो, या परपेंडिकुलर होता है तो यो हम इसको डॉट जीरो बोलते हैं। ये समीकरण आप एक मान लीजिए। एंड और कुछ दिए हुए है कि ए क्रॉस बी का मान भी जीरो दिले हैं, ठीक है, जीरो वेक्टर ऐसे लगा दीजिए। अब आप इससे भी निष्कर्ष आपको हम बताएंगे कि हो सकता है ए का मान जीरो आ जाए, या हो सकता है बी का मान भी जीरो हो सकता है, मतलब इसका मान जीरो रखेंगे तो गुना करेंगे तो यो जीरो आएगा ना, चाहे बी का मान जीरो रखेंगे तो यो जीरो आएगा। या आपको बताए थे कि क्रॉस अगर जीरो आता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग पैरेलल बोलते हैं, यानी समांतर बोलते हैं। तो याद कीजिए दोनों में देखिए समीकरण एक और दो में क्या कुछ कॉमन नज़र आ रहा है। इसमें ए जीरो बी जीरो, इसमें भी ए जीरो बी या बी जीरो, लेकिन इसमें परपेंडिकुलर और, और ये पैरेलल है, मतलब ये लंब है और ये समांतर है। तो बताइए कोई ऐसा है जो दो गो वेक्टर जो लंब भी होगा और समांतर भी होगा? हो नहीं सकता। अगर वो समांतर है तो कभी लंब नहीं होगा, अगर वो लंब है इस पर तो वो समांतर नहीं हो सकता है। ये तो आप समझते हैं ना, लंब मतलब ये लंब है और ये समांतर है। तो अगर कोई दो गो वेक्टर समांतर अगर एक दूसरे के है तो कहीं वो लंब हो नहीं सकता है, और अगर लंब है तो समांतर नहीं, क्योंकि दोनों में से कोई एक ना चीज़ दिखेगा, आप समझते हैं, समझदार है। तो यहाँ पर ये ये, ये कॉमन नहीं मिल रहा है, ये दोनों कभी हो नहीं सकता है, दोनों में एक एक, एक ही वेक्टर में आपको ये दोनों चीज़ नहीं दिखाई दे सकता है। तो इसका मतलब फिक्स है कि समीकरण एक और दो से आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, समीकरण एक समीकरण दो से आप यही कह सकते हैं कि ए का मान जीरो होगा या बी का मान जीरो होगा, और यही आपका फाइनल आंसर होगा। ठीक है, ये निष्कर्ष निकालने के लिए कह रहा था। देखिए क्या कह रहा था, conclude about the vector A and vector B, मतलब वेक्टर ए और वेक्टर बी के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या आप कह सकते हैं। तो इससे तो स्पष्ट है कि हो सकता है ए का मान जीरो हो या बी का मान जीरो हो, क्योंकि वो पैरेलल होगा और परपेंडिकुलर होगा तो दोनों में से कोई हो नहीं सकता है, दोनों एक ही बार में नहीं हो सकता। इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, या तो ए जीरो या तो बी जीरो आपका आंसर होगा। तो ये आपका छः नंबर प्रश्न था। अब हम आपको ले चलते हैं अगले नंबर प्रश्न की तरफ। देखिए अगला प्रश्न आप लोगों के सामने में ये है, ये है आपका अंग्रेजी में, हिंदी में दिखाते हैं। प्रश्न आपका सात नंबर कि मान लीजिए कि सदिश vector A vector B vector C क्रमशः इतना दिले, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है और ये वेक्टर सी है के रूप में दिए हुए हैं, तब दर्शाइए कि ये जो फार्मूला हम आपको एक बताए थे कल के क्लास में कि A cross B plus C बराबर होता है ए क्रॉस बी और ए क्रॉस, मतलब इसको ब्रैकेट तोड़ते हैं ना ऐसे, ए में बी से तो ए क्रॉस बी और ए में सी से तो ए क्रॉस सी, तो इसको आपको सेटिस्फाइड करना है कि ये प्रॉपर्टीज लागू करता है कि नहीं। ठीक है, तो बस ये तो आसान है, सब चीज़ ऐसे हम आपको बताते हैं, यहाँ पर सेटिस्फाइड करने के लिए कह रहा है। चलिए हम आपको सेटिस्फाइड करके बताते हैं। वेक्टर ए बी सी तीनों देले हैं, जैसे ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है और ये वेक्टर सी है, और आपको ये सेटिस्फाइड करना है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए ए बी तो पता है, ए बी पता है, लेकिन आपको बी प्लस सी पता है क्या? नहीं पता है। तो बी प्लस सी निकालिए पहले। बी प्लस सी मतलब क्या होता है, बी में सी को जोड़ना। तो देखिए यहाँ बी है और ये सी है, जोड़िए इसको, डायरेक्ट जोड़ते हैं। आई में आई जोड़िएगा तो ये आएगा आपको B one plus C one I cap, समझ में आ रहा है, इसको आई जोड़ था। जे में जोड़ जोड़ेंगे तो बी टू में सी टू जोड़िएगा तो B two plus C two J cap, और ये देखिए इसको इसको साथ जोड़िएगा तो B three plus C three K cap. ये समझ में आया, बी प्लस सी मतलब दोनों। अगर मान लीजिए यहाँ पर अंक रहता है दो तीन चार एक दो तीन, तो आप बड़ी आसानी से जोड़ सकते थे। यहाँ पर अल्फाबेटिकल नंबर है तो आप वैसे ही जोड़िए, बी वन में सी वन जोड़ेगा, बी टू में सी टू जुटेगा, बी थ्री में सी थ्री जुटेगा। ठीक है, तो आपको बी प्लस सी निकल गया। अब आप निकालिए L H S. L H S आप बताइए क्या है, A cross B plus C. ठीक है, अब सोचिए कि यहाँ पर ई मान लीजिए वेक्टर ए है और ई वेक्टर इतना जो दिखाई दे रहा है ना, ये मान लीजिए कोई वेक्टर है, मान लीजिए वेक्टर डी ए है, तो ए क्रॉस डी मतलब दो वेक्टर का क्रॉस निकालने के लिए क्या फॉर्मूला आप जानते हैं, डिटर्मिनेंट मेथड। याद है आप लोग को, एक डिटर्मिनेंट मेथड होता है, और आई लिखते हैं, जे लिखते हैं और के लिखते हैं। जैसे ए क्रॉस बी निकालने के लिए आप डिटर्मिनेंट का ही यूज करते हैं ना, वैसे ही। तो वेक्टर ए का मान इस लाइन में लिखिएगा, और ई वाला एक मान, ई जो वेक्टर आया है उसका मान यहाँ लिखिएगा। तो चलिए हम लिखते हैं। तो पहले ए का मान देख लीजिए, ए का मान तो यही है आपका A one A two A three.
A one A two A three, और इस लाइन में आपको इस वेक्टर का मान लिखना है, बी का नहीं बी प्लस सी का। तो देखिए बी प्लस सी तो आप ही निकाल के लेवे किए, वो रख दीजिए, क्या लिखिएगा B one plus C one, B two plus C two और B three plus C three, ये आया। अब यहाँ से हम आपसे एक डिटर्मिनांट का प्रॉपर्टीज पूछेंगे कि अगर कोई डिटर्मिनांट का कोई एक रो या कोई एक कॉलम प्लस के रूप में लिखा रहता है तो इसको कई गो डिटर्मिनांट के रूप में बांट सकते हैं, तो दो डिटर्मिनांट के रूप में इसको बांट सकते हैं। याद कीजिए वो दिन जब डिटर्मिनांट का प्रॉपर्टीज आप पढ़े थे, ऐसे बांट सकते हैं। कैसे बांटते हैं, तो प्लस वाला के पहले, प्लस वाला के पहले को पहला में और प्लस के बाद वाला को दूसरा में, या प्लस रहे तो यहाँ पर बीच में प्लस दीजिएगा, माइनस माइनस रहता तो बीच में माइनस दिया जाता। ये दोनों में वैसा ही लिखा जाता आई जे के, इसमें भी आपका आई जे के और इसमें आएगा A one A two A three, इसमें आएगा आपका A one A two A three, दोनों में सेम आएगा। लेकिन ये प्लस वाला इसमें आएगा था B one B two B three, और इसमें आएगा आपका C one C two C three. कोई दिक्कत है क्या? एक बार समझा दीजिए हमको, हमको ही समझा दीजिए आप लोग कि B one plus C one, B two plus C two, B three plus C three आपको याद है ना, प्लस के रूप में रहता है, उसको कै गो भाग में बांट सकते हैं, दो भाग में बांट सकते हैं, तो दो भाग डिटरमिनेंट में बांट दिए। अब आप देखिए इसको अगर आप देखिए ना तो ये ओरिजिनल में क्या है, आखिर यह ए है और ये बी का मान है, ए का मान है बी का मान, तो ओरिजिनल में ये क्रॉस बी है। अब पूछिएगा सर कैसे, तो आप बताइए ए क्रॉस बी अगर हम पूछेंगे आपसे तो ए का मान तो यही रखिएगा, बी का मान यही रखिएगा, तो आपको यह दिखाई देगा ना, तो ए क्रॉस बी है। आ इसको अगर देखिएगा तो देखिए ये है और ये सी है, इसका मतलब ए क्रॉस सी है ये, क्योंकि ए क्रॉस सी निकालिएगा तो यही फार्मूला लगाएगा। बस यही तो आपका है कौन चेस, आर चेस, कितना सस्ता है। लेकिन ये सस्ता कब हुआ, जब ये आपको डिटर्मिनांट का प्रॉपर्टीज आपको याद होगा तब। अगर ना होगा तो कितना लंबा होगा से बताते हैं, पहले इसको झांका ताकी करेंगे। अब बताइए ये अंक है, अंक रहता है दो तीन चार तब ना झांका ताकी का कितना न्यू आंसर लाते हैं, तो झांके ताकी में गड़बड़ आ जाइएगा। और उसके बाद फिर ए क्रॉस बी का निकालते उसको झांका ताकी करते, ए क्रॉस सी निकालते उसको झांका ताकी करते, इसका मान और इसको झांका ताकी करके जो आता है वो बराबर आना चाहिए था, आता ही आता। लेकिन आपको इस मेथड से बनाएगा, डिटर्मिनेंट का प्रॉपर्टीज लगाने से आपको बहुत ही जल्दी फायदा करेगा और दो तीन लाइन में आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर ये प्रॉपर्टीज़ ना याद हो तो डिटर्मिनेंट वाला प्रॉपर्टीज़ का वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि हाल फिलहाल में आपको हम बताए होंगे। ठीक है, आइए अब अगले सवाल पर, नाइन नंबर नहीं एट नंबर, सेवन के बाद एट। यदि वेक्टर ए बराबर जीरो अथवा बी का मान जीरो, अरे यह भी एक कंक्लूजन वाला ही है, वेक्टर ए का मान जीरो वेक्टर बी का मान जीरो है, तब ए क्रॉस बी जीरो होगा, ये बात तो सही है हंड्रेड परसेंट। देखिए अगर ए जीरो है या बी जीरो है तो गुना करेंगे तो जीरो तो आएबे करेगा, क्योंकि कोई दोनों में से एगो जीरो होगा, जीरो में कुछ से गुना तो जीरो तो आएगा ही। क्या इसका विलोम सत्य है, ये आपसे पूछ रहा है, क्या विलोम सत्य है, उदाहरण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। अगर है तो ये उदाहरण देना है, न है तो ये उदाहरण देना है, उदाहरण देकर ही आपको बताना है कि अगर विलोम सत्य है कि नहीं। तो सबसे पहला बात तो ये कि ये इसका विलोम जो है सत्य है कि, देखिए कह रहा है कि ए का मान जीरो या बी का मान जीरो, तो ये तो स्पष्ट आपको समझ में आता है कि भाई दोनों का क्रॉस करेंगे तो जीरो तो आएगा ही आएगा, तो ये तो सही है बात है, ठीक है। लेकिन क्या इसका उल्टा सही है? उल्टा का मतलब होता है कि एन से गए तो ये तो जरूर है, लेकिन क्या अगर ए क्रॉस बी जीरो है तो जरूरी है कि ए का मान भी जीरो हो और या बी का मान जीरो हो? तो ऐसा ज़रूरत नहीं है। इसका कन्वर्स जो है नॉट ट्रू होता है, it's converse, converse is not true होता है, नॉट ट्रू है। इसका कन्वर्स क्या है? इसका विलोम सत्य नहीं है, इसका विलोम, विलोम सत्य नहीं है। अब सत्य हम तो बोल दिए कि अरे सत्य है नहीं, सत्य नहीं है, सत्य नहीं, अब कैसे न है ये आपको सोचना। अब हम उदाहरण देके आपको बताते हैं, सुनिए ध्यान से। एक ऐसा दूगो वेक्टर आप अपना मन से मानिए जेकरा क्रॉस करे पर जीरो आए, कथी करे पर जीरो आए? क्रॉस करे पर। लेकिन ए और बी को मान जीरो नहीं मानना है, जीरो के अलावा कोई वेक्टर मानना है। तो हम क्या करते हैं एग्जाम्पल में लेट मान लेते हैं वेक्टर ए बराबर कुछ भी पहला मान लीजिए I cap J cap plus K cap, ठीक है। और वेक्टर बी ऐसा मानिएगा कि इसी के जैसा हो, जैसे आप याद कीजिए ए क्रॉस बी है क्या, तो एक डिटर्मिनेंट है, डिटर्मिनेंट ही ना। इस डिटर्मिनेंट का मान जीरो कब आता है आप याद कीजिए, डिटर्मिनेंट का मान जीरो आता है जब दो रो बराबर आ जाए या दो कॉलम बराबर आ जाए, या आप दो अनुपात भी बराबर हो जाए। जैसे ये पहला ऐसा है, दूसरा भी अगर ऐसने मान ले तो जीरो, या आप इसमें दो तीन से गुना कर दीजिए। हम देखिए, हम मान लीजिए कि दो से गुना कर देते हैं तो ये आ जाएगा आपका ऐसे, दो से हम इंटू कर देते हैं ऐसे टू आई कैप ऐसे। अब ये हम अपना मन से दो से किए, आप तीन से चार से पाँच से कुछ भी से गुना कर सकते हैं, तो आपका एक नया वेक्टर आपको ये दिखाई देगा। कौन सा, इधर ही लिख देते हैं two I cap two J cap और टू के कैप। तो फिलहाल हम तो आई जे के माने या कोई भी वेक्टर आप मान सकते हैं, ठीक है। ये माइनस नहीं है, ये आपका आई है, ये कुछ भी मान सकते हैं पहला, उसमें दो से तीन से चार से गुना कर दीजिए। अब क्यों करते हैं ऐसा, हम आपको तरीका बताते हैं। मान लीजिए वेक्टर ए माने और ये वेक्टर बी माने, ये दोनों का क्रॉस करिएगा तो निश्चित जीरो आएगा। अब बताते हैं उसका कारण कैसे। देखिए ए क्रॉस बी निकालिए, ए क्रॉस बी निकालिएगा तो I cap J cap K cap. अब देखिए पहला में वन वन है इसमें, और इसमें देखिएगा क्या है टू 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 है। याद कीजिए वह दिन, कौन सा दिन, जब डिटर्मिनेंट का प्रॉपर्टीज पढ़े थे, ये इस लाइन में कुछ सेम चीज़ दिखाई दे रहा है, दो तो दो खींच लीजिए, आई जे के one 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 one. अब आप बताइए इसका आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा कि नहीं? तो हम आपको बताए थे कि दो गो अगर रो या दो गो कॉलम आपस में बराबर होता है तो उसका आंसर जीरो आता है, तो दो गुने जीरो यानी आंसर जीरो आ रहा है कि नहीं, जीरो वेक्टर आ रहा है। अरे जीरो है तो जीरो वेक्टर ही है, तो इसका मतलब ए क्रॉस बी जीरो है। बट देखिए क्या ये ए जीरो था, नहीं था, बी जीरो था, नहीं था, तो इसीलिए हम बोले थे कि इसका कन्वर्स जो होता है वो सत्य नहीं होता है। तो देखिए अब ध्यान से कि ए क्रॉस बी जीरो तो आया, बट क्या ए ज़ीरो है यहाँ पे, क्योंकि हम तो वेक्टर माने थे, तो ए इज़ नॉट ज़ीरो या बी इज़ नॉट ज़ीरो, दोनों नहीं ज़ीरो है, तो इसीलिए हम कहते हैं कि इसका कन्वर्स सही नहीं है। देखिए इसका कन्वर्स का मतलब समझिए, ये प्रश्न पूछने वाला नहीं है, बस समझने वाला है कि ए जीरो होता है तो बी जीरो है, या दोनों में से कोई जीरो होगा तो क्रॉस तो जीरो होता है। ये उल्टा पूछ रहा था कि अगर क्रॉस जीरो दे दिया जाए तो क्या आप कह सकते हैं कि ए जीरो या बी जीरो, तो नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है कि ए जीरो बी जीरो होगा ही होगा। कैसे, देखिए यहाँ पर हम आपको शो कर दिए, क्योंकि ए का मान कुछ मान लेते हैं, बी का मान मान लेते हैं, तो क्रॉस जीरो आ सकता है। ये ज़रूरी नहीं कि ए जीरो और बी जीरो ही हो, ठीक है, इसलिए हम बोले कि इसका कन्वर्स सत्य नहीं होता है। अब आते हैं अगले नंबर सवाल के तरफ, देखिएगा। देखिए तो अगला प्रश्न आप लोग के सामने में ये है, आठ नंबर आपका हो गया है, तो नाइन नंबर में आ जाइए। ध्यान दीजिए, ये है आपका नाइन नंबर प्रश्न। नाइन नंबर है क्या, पहले हिंदी में देखिए। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष ए, बी और सी देले हैं। तो आपको थोड़ा सा फॉर्मूला वाला वीडियो तो आपको ज़रूर देखना होगा, मतलब ये इसका पार्ट वन जो बताए थे, मतलब क्रॉस प्रोडक्ट कल जो वीडियो बनाए थे उसमें आपको सारा फॉर्मूला हम आपको बता दिए थे कि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला अगर तीनों शीर्ष दे ले है तो उसका क्या होता है। चलिए हम आपको याद दिलाते हैं थोड़ा। Find the area of the triangle with vertices दे ले हैं, तो याद कीजिए ये ट्रायंगल है, ठीक है, इसका नाम ले लीजिए ए, बी और सी। हम आपको एक फार्मूला बताए थे कि दोनों अगर मान लीजिए तीनों शीर्ष पता हो, ये वाला तीनों शीर्ष, तो एक वेक्टर पहले ए बी निकालिए कुछ इस तरह से, और एक वेक्टर इधर से निकालिए ए सी, ठीक है, और ये दोनों का क्रॉस निकालिए। इसका फॉर्मूला पहले हम आपको याद दिला देते हैं कि area of triangle A B C का हम आपको फॉर्मूला बताते हैं एक बटा दो हाफ ए क्रॉस बी का मोड ऐसे। और ए क्या है तो ये वाला वेक्टर, इसको आप मान लीजिए वेक्टर ए है और ये मान लीजिए वेक्टर बी है, ठीक है। तो ए के जगह आप ऐसे लिख दीजिएगा एक बटा दो, आप चाहे तो ए का मान ये वाला ए बी वेक्टर है क्रॉस, और बी के जगह ये वाला वेक्टर है तो वेक्टर बी ऐसे। और क्या बी, बी का मतलब बी ए सी लिखना है आपको, क्या लिखना है, ए सी, ई वाला वेक्टर, ठीक है। तो ए सी वेक्टर है, आपको ए बी वेक्टर और ए सी वेक्टर का क्रॉस निकाल के उसका मोड निकाल के आधा कर देना है, तो वही उसका फॉर्मूला होता है त्रिभुज ए बी सी का। तो जब भी आपको एडजेसेंट साइड दे ले रहा है, ये इसका साइड निकालना होता है, एडजेसेंट साइड मतलब संलग्न भुजा होता है जिसमें एक दोनों का कॉमन पॉइंट एक ही होता है, ठीक है, ये वाला इनिशियल पॉइंट। तो ये वेक्टर आपको निकालना पड़ेगा पहले, और ये वेक्टर दोनों का क्रॉस निकाल के मोड निकाल देना, सिंपल सी बात है, लेकिन आपको फॉर्मूला पहले से पता होना चाहिए। तो ए बी कैसे निकालते हैं आप याद कीजिए, यहाँ पे पॉइंट दे ले, पहले देख लीजिए one one two two three five और यहाँ दिले वन फाइव फाइव, ठीक है, पॉइंट दिले तो आप निकालिए ए बी, तो फार्मूला लिख दिए, पहले हम निकालते हैं A B vector. A B vector का आपको याद है x two minus x one i cap Y two minus Y one J cap और Z two minus Z one K cap. ये फार्मूला होता है, जो फार्मूला हम एक बार आपको कई बार लिखे भी होंगे, ठीक है। अब इसमें मान रखिएगा, देखिए ए बी मतलब क्या होता है, बी में से ए को घटाना, बाद वाला में से पहले वाला घटाते हैं। तो जैसे यहाँ ए बी आपको दिखाई दे रहा था, इसमें से आपको इसको घटाना, तो घटाइए टू माइनस एक, समझ रहे हैं, दो में से एक, और फिर क्या करिएगा तीन माइनस एक और पाँच माइनस दो, ये तो घटा सकते हैं, तो कितना आएगा I cap plus two J cap और प्लस में थ्री के कैप। इससे आपको ए बी का मान, ये इस वेक्टर का मान निकल गया। अब इस किसका निकालिएगा, ए सी का मान निकालिएगा। तो ए सी का निकालने के लिए आप क्या करिएगा, ए सी वेक्टर सेम फार्मूला तो आपका वही रहेगा, लेकिन ध्यान देना मान पलट जाएगा इसमें। ये फार्मूला तो हम लोग लिख लिए। अब आप बताइए कि यहाँ से हम क्या करें, ए में से सी, मतलब ए सी निकालने का मतलब सी में से ए घटाना। तो देखिए यहाँ पे आपको सी दिखाई दे रहा है, यहाँ ए है, तो इसमें से इसको घटाना है, तो घटाइए एक में से एक, तो यहाँ लिखिएगा, थोड़ा सा ऊपर करते हैं, देखिए यहाँ लिखिएगा एक माइनस एक आई कैप, दिख रहा है कि नहीं भाई, एक माइनस एक, देखिए थोड़ा सा यहाँ देखिए एक है और यहाँ एक है ना, ये पॉइंट ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, ये वाला। तो एक, एक में से एक घटाएंगे, पाँच में से एक घटाएंगे और पाँच में से दो घटाएंगे। तो पहले लिखते हैं पाँच माइनस एक जे कैप और पाँच माइनस दो के कैप। एक बार फिर से देख लीजिए इस चीज़ को, एक माइनस एक, पाँच माइनस एक और पाँच माइनस दो, यही चीज़ यहाँ पे हम लिख दिए। अब इसको घटाइए तो ये तो जीरो आई कैप रहेगा, ये चार जे कैप रहेगा और प्लस में तीन के कैप रहेगा। तो इससे आपका ए बी निकल गया और ए सी निकल गया। अब आपको करना क्या, फार्मूला यूज, यूज करना है, ए बी और ए सी का क्रॉस निकालना है। तो क्रॉस निकालने के लिए आप जानते हैं formula A B cross A C. Cross निकालने का मतलब है डिटर्मिनांट निकालना। यहाँ पे आई जे के और ए बी का मान जो लाए हैं आप निकाल कर देख लीजिए एक बार। ए बी का मान आपके पास one two three, one two three और ए सी का मान यहाँ स्पष्ट दिखाई दे रहा है जीरो फोर और थ्री। अब इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा, क्या आप निकाल सकते हैं? चलिए हम आपको निकाल के बताते हैं। देखिए निकालेंगे तो आई झांकते हैं डायरेक्ट, आई को झांकेंगे तो ऐसे डिलीट, देखिए ऐसे डिलीट करते हैं, इसको गुना करिए डायरेक्ट, तीन दूनी छः और चार तीन बारह, तो छः माइनस बारह माइनस में जे, अब जे को भी डिलीट करिए, देखिए जे को डिलीट करिए, गुना करिए, एक में तीन से तो तीन और जीरो में तो यह आ गया आपका तीन माइनस जीरो। याद है ना, ये सब आपको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। के कैप को आप झांकिए तो ऐसे डिलीट करिए, गुना करिए तिरछा तिरछी, चार एकम चार और जीरो तो चार माइनस जीरो, ठीक है। अब आप इसका आया माइनस में सिक्स आई कैप, ये आपका आई है, और ये देखिए ये क्या है तीन जे कैप और ये प्लस में चार के कैप। ये आपका एक ए बी और ए सी का क्रॉस निकल गया। बट हमको निकालना क्या है, इसका मॉडुलस। देखिए यहाँ पर मॉडुलस फार्मूला में मॉडुलस भी निकालना है, तो मॉडुलस निकालने के लिए आप क्या करिएगा, A B cross A C का मोड निकालने के लिए फार्मूला तो आप जानते हैं, माइनस छः का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर और चार का स्क्वायर। अभी कितना आएगा भाई, तो छत्तीस प्लस नौ प्लस सोलह, अभी जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छत्तीस, ठीक है ना, चार के स्क्वायर सोलह, ठीक है, छः छः बारह और नौ, नौ दो ग्यारह, इक्कीस हो जाएगा, बारह नौ इक्कीस, और ये हो जाएगा तीन एक चार और दो, चार दो छः, चार दो छः, रूट इकसठ, ठीक है। तो रूट इकसठ आया, इसका मतलब ए बी और ए सी का क्रॉस, इसका मान तो आप निकाल दिए, उसको आधा कर देना है। तो लास्ट में आपको फार्मूला यूज करना है area of triangle A B C बराबर फार्मूला होता है एक बटा दो ए बी क्रॉस ए सी का मोड, ऐसे तो एक बटा दो ही रहेगा, एक बटा दो ही रहेगा, आ इसका मान कितना है रूट इकसठ, तो रूट इकसठ, यही आपका स्क्वायर यूनिट्स, स्क्वायर यूनिट्स ये आपका आंसर आया वर्ग इकाई, रूट इकसठ बटे दो आपका आंसर आना चाहिए। तो एक बार हम फिर से याद दिला देते, करते क्या है, देखिए कोई भी अगर तीन गो पॉइंट दे ले त्रिभुज का, तो आप क्या करिए, इससे ए बी निकालिए और इससे ए सी निकालिए, ये दोनों का निकाल के, ये फॉर्मूला तो आपको पहले से पता होगा ए बी ए सी कैसे निकालते हैं ऐसे, और निकल जाए तब दोनों का क्रॉस निकाल के और उसका डिटर मोड निकाल देना है और बस फॉर्मूला लगा देना है, ठीक है, आसानी से निकल जाएगा। अब चलिए अगले प्रश्न पर ले चलते हैं आपको। ये देखिए, ये है आपका दस नंबर प्रश्न, एक बार अंग्रेजी में पहले हिंदी में देखिए। एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का भी फॉर्मूला हम आपको पिछले क्लास में बताएंगे, जिसकी संलग्न भुजाएं वेक्टर ए दिले और वेक्टर बी दिले। जानते हैं ये प्रश्न आपको लैंग्वेज में दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये एक सिंपल सा प्रश्न यही चीज़ है। देखिए पहला जो प्रश्न बना है वही चीज़ है, वेक्टर ए वेक्टर बी दिले, vector A cross vector B का मोड निकाल दीजिए, वही इसका आंसर आएगा। अभी कैसे आता बताते हैं। देखिए सिंपल सी बात है, पैरालिलोग्राम मतलब कि समांतर चतुर्भुज का एक फॉर्मूला हम आपको कल ही बताए थे। देखिए एरिया ऑफ पैरालिलोग्राम का आपको फॉर्मूला बताए थे क्या, कि एक ए क्रॉस बी का मॉडुलस, और ए क्रॉस बी क्या है, संलग्न भुजा। जैसे ये समांतर चतुर्भुज है, मान लीजिए ये समांतर चतुर्भुज है, ए बी सी और डी, ठीक है, और इसका संलग्न भुजा देखिए, ये संलग्न भुजा का मतलब दोनों का कॉमन पॉइंट, मतलब ये वाला एक कॉमन पॉइंट ये होना चाहिए। तो ये इधर से आया तो मान लीजिए वेक्टर ए है, इधर से ये है तो ये वेक्टर बी है, तो इसको वेक्टर के रूप में ऐसे दिखा देते हैं। और ये संलग्न भुजा है तो वेक्टर ए वेक्टर बी देले है, तो आपको ये देखिए वेक्टर ए तो स्पष्ट देले है, वेक्टर बी देले है, तो संलग्न भुजा देले है, तो इसका फॉर्मूला ही होता है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, मतलब कि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का ही फॉर्मूला है ए क्रॉस बी का मोड। कल बताए जरूर होंगे अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो। ए क्रॉस बी निकाल देना है और उसका मॉडुलस निकाल देना है। तो चलिए आप निकालते हैं, इस फॉर्मूला का यूज करिए बस। तो ए क्रॉस बी बताइए, ए क्रॉस बी का मतलब आई क्रॉस जे डिटर्मिनेंट वाला मेथड, आई जे के, और ए का मान यहाँ रखिएगा, बी का मान यहाँ रखिएगा। तो रखिए भाई, ए का मान पता है क्या, ए का मान पता है one minus one three, B का मान भी पता है टू, देखिए माइनस माइनस लग गया क्या, ये आप समझिएगा पहले वाला, ठीक है, ये वन, यहाँ माइनस वन और ये थ्री है, ठीक है, और बी का मान यहाँ लिखिए टू माइनस सेवन और वन, एक बार हिंदी में मिला लीजिए।
One minus one three, two minus seven one, one minus, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही। अब इसको मान निकाल लीजिए, झांका ताकि आपको आता ही है, चलिए डायरेक्ट झांका ताकि करिएगा। आई को डिलीट करिए, हम डिलीट करते हैं, आप देखिएगा ऐसे गुना करिए, तिरछा तिरछा गुना करिए, माइनस एक माइनस माइनस प्लस सात या इक्कीस, तो माइनस एक इसमें माइनस होता है लेकिन इस सात या इक्कीस तो प्लस इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। और माइनस में जे, ऐसे जे को झांकिए, देखिए गुना करिए तिरछा तिरछी, एक में एक से तो एक और तीन दूनी छः, तो एक माइनस छः, डायरेक्ट आप कर सकते हैं के कैप। अब इसको डिलीट करिए तो देखिए इसको डिलीट हम कर दिए, झांकिए गुना करिए, एक में माइनस सात से तो माइनस सात, आई माइनस दो होगा लेकिन प्लस हो जाएगा, तो माइनस में सात बीच में माइनस, लेकिन ये माइनस होगा तो ये प्लस दो हो जाए ऐसे। अब बताइए कितना आएगा, उन्नीस आई कैप, ये माइनस में पाँच तो प्लस में पाँच हो जाएगा जे कैप, और इस ये हो जाएगा माइनस में पाँच के कैप, ये ठीक है। तो एक क्रॉस भी निकल गया। अब इसका मोड निकाल देना है, बस वही आपका आंसर आएगा। तो इसीलिए लिखिएगा मोड निकाल दीजिए, चाहे लिख दीजिए एरिया ऑफ पैरेललोग्राम बराबर क्या ले होता है, ए क्रॉस बी का मोड, और मोड का मतलब रूट अंडर उन्नीस के स्क्वायर, पाँच के स्क्वायर और पाँच के स्क्वायर। इसका जो आंसर आएगा वही आपका फाइनल आंसर आएगा। ओहो, यहाँ पे देखिए इक्कीस में से गया तो उन्नीस कैसे भाई, तो गड़बड़, बड़का मिस्टेक, ब्लंडर मिस्टेक हो गया, ये बीस है भाई, ध्यान से देखिएगा, एगो छोटा छोटा बात को भी ध्यान देना है, ठीक है। इक्कीस में से घटाएंगे तो बीस ना आएगा। अब आप बताइए कितना आएगा भाई, बीस के स्क्वायर चार सौ पच्चीस प्लस पच्चीस कितना आएगा, चार सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ का कुछ करेंगे क्या, साढ़े चार सौ मतलब होता है पंद्रह तिहाई हो सकता है पैंतालीस। हाँ देखिए इसको निकलेगा कुछ तो निकाल दे देते हैं, देखिए पंद्रह तिहाई पैंतालीस ऐसे लिख सकते हैं, पंद्रह यानी कि इसको हम लिख सकते हैं, हाँ फिर से आप ऐसे लिख सकते हैं पंद्रह गुने पंद्रह गुने दो। अब आप एक पंद्रह तो निकाल ही सकते हैं, यानी कि पंद्रह रूट दो इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो आप ऐसे भी वर्गमूल कैसे भी निकालिए आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा इक्कीस में से घटेगा तो बीस आएगा, ये सब ठीक है, ठीक। तो बस आपको इस ये सबसे सिंपल सी बात था कि बस आपको फार्मूला संलग्न भुजा ए बी दे लेता, दोनों का क्रॉस निकाल के मोड निकाल देता देते, बस वही आपका आंसर आ जाता। क्योंकि आपसे क्या पूछ रहा था, देखिए find the area of parallelogram whose adjacent side are determined by the vectors इतना और इतना, वेक्टर ए बी दे लेता, दोनों का क्रॉस निकाल के डिटरमिनेंट निकाल देना था मोड, और यही आपका फाइनल आंसर है। अब हम आपको दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो अभी आपको कंप्लीट करवा ही देते हैं। चलिए देखिए ग्यारह नंबर और बारह नंबर, यह है ऑब्जेक्टिव, लेकिन आपको थोड़ा समय भी लग सकता है एक आध गो में। देखिए पहले हिंदी में देखिए, मान लीजिए कि सदिश वेक्टर ए और वेक्टर बी इस प्रकार है कि मॉडुलस ऑफ वेक्टर ए मतलब मोड ऑफ वेक्टर ए का मान तीन है और मोड ऑफ वेक्टर बी का मान रूट दो बटा तीन है।
ए क्रॉस बी एक मात्रक सदिश है, तो ए और बी के बीच का कोण क्या होगा? यहाँ तो टिक लगल है, लेकिन आप टिक के चक्कर में मत पड़िए। Let the vectors vector A and vector B be such that vector A का मान, मोड ऑफ वेक्टर ए का मान तीन है, बी का मान इतना है, देन ए क्रॉस बी, ये भी कह रहा है कि ए क्रॉस बी क्या है, यूनिट वेक्टर है। अब थोड़ा सा यही चीज़ आपको पकड़ना पड़ेगा, देखिए ध्यान से, कह रहा है कि मोड ऑफ वेक्टर ए का मान कितना है, तीन है, मोड ऑफ वेक्टर बी का मान रूट दो बटा तीन है, ठीक है, और साथ में यह भी कह रहा है कि ए क्रॉस बी जो है इज आ यूनिट वेक्टर। कौन वेक्टर? यूनिट वेक्टर मतलब मात्रक सदिश है। अब आप याद कीजिए मात्रक सदिश किसको बोलते हैं, तो मात्रक सदिश का मतलब होता है इसका जो परिमाण आएगा वह एक इकाई होगा। तो यानी तीन गो चीज़ आपको पता हुआ, एगो मोड ऑफ ए के मान तीन, मोड ऑफ बी के मान इतना और ए क्रॉस बी के मोड इतना। अब आपको निकालना क्या है भाई, थीटा निकालना है, साथ में क्या निकालना है, थीटा। तो थीटा निकालने के लिए यहाँ देखिए क्रॉस वाला में साइन थीटा आप पढ़े होंगे, ए क्रॉस बी का मोड बराबर होता है mod of A mod of B sine theta. और यहाँ जो एन कैप होता है वो एन कैप गायब हो जाता है क्योंकि यहाँ पर मोड लगल है। याद है दूसरा फार्मूला जो बनाए होंगे, जैसे थोड़ा सा ये गोल घर में याद कर लीजिए, ए क्रॉस बी बराबर mod of A mod of B sine theta और एन कैप होता है। ऐसे ए क्रॉस बी रहता है, इसका मोड लगाते हैं तो यहाँ भी मोड लगता है यूनिट वेक्टर में, ये परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर है ना एन कैप, और इसका मान एक हो जाता है, इसलिए बेचारा हट जाता है, बचता है इतना ही अगर मोड इस लगाइए तो, इसलिए मोड ए क्रॉस बी का मान ये होता है। अब इसमें मान जो जो आपको दिले है से आप रख दीजिए, एकर मान दिले है एक, एकर मान दिले है तीन, एकर मान दिले है रूट दो बटा तीन, और ये बेचारा साइन थीटा तो रहबे करेगा, टपक गया तीन से तीन तो क्या बचेगा, ये बटा में आएगा तो एक बटा रूट दो बराबर साइन थीटा, और सबको पता है कि साइन कितना डिग्री का मान एक बटा दो, तो पैंतालीस, और पैंतालीस को हम लोग क्या लिखते हैं पाई बाई फोर। ये है आपका आंसर, टिक करिए ऑप्शन बी सही है। इस तरह से आप बना सकते हैं, बस याद रखिएगा ए क्रॉस बी का मॉडुलस जो होता है mod of A mod of B sine theta होता है, ठीक है। और इसमें जो मान दिले हैं रख दिए। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान देना था कि ए क्रॉस बी कौन वेक्टर है, यूनिट वेक्टर है, और यूनिट वेक्टर है तो इसका परिमाण एक होता है, ठीक है। लास्ट सवाल आप लोगों के सामने में ये रहा स्क्रीन पर है, तो ऑब्जेक्टिव लेकिन थोड़ा सा बनाना होगा। एक आयत के शीर्ष दिले हैं जिनकी स्थिति सदिश ये आयत है, ठीक है, ये चार गो शीर्ष है, एक दो तीन चार, क्षेत्रफल पूछ रहा है। बताइए तो आयत का क्षेत्रफल आप लोगों को याद है क्या, एक बार याद कर लीजिए जल्दी से। देखिए सबसे पहले एक वो आयत बनाइए, तो आप ये आयत आप समझते हैं A B C D rectangle. आयत का क्षेत्रफल आप जानते हैं कि लंबाई गुने चौड़ाई होता है, याद है, लंबाई गुने चौड़ाई। ये मान लीजिए एल है और ये बी है, तो सबसे पहले इसका लेंथ आपको निकालना होगा, यानी ए बी कितना लेंथ, लेंथ मतलब इसका परिमाण निकालना होगा ए बी का और यहाँ पे ए डी का, और दोनों को गुना कर देना। लेकिन भाई अब ए बी ए डी है कहाँ, ये ए बी का ए का पोजीशन वेक्टर ई है और बी का पोजीशन वेक्टर ई है और सी का पोजीशन वेक्टर ई है।
और इस डी का पोजीशन वेक्टर ये है। लेकिन आपको चाहिए भाई A B, vector A B निकालिए और वेक्टर ए डी निकालिए, दोनों का लेंथ निकाल के गुना करना होगा। तो ए बी निकालने का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। ए बी का बराबर आपको बताए थे बाद वाला में से पहले वाला, तो O B minus O A. तो देखिए ओ बी मतलब बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, ई बी वाला, ओ ए मतलब ए पॉइंट का पोजीशन वेक्टर। तो देखिए ई ओ ए है, ई ओ बी है और ई ओ सी है और ई ओ डी है। तो देखिए ओ बी रखिए पहले, ओ बी देखिए ई ओ बी है, मान रख ही देते हैं ताकि आप गड़बड़ाइएगा नहीं, आराम से, ठीक है। ऐसे ब्रैकेट में बीच में माइनस ओ ए का मान ये है माइनस आई एक बटा दो जे प्लस फोर के। अब इसको थोड़ी घटाने उठाने तो आपको आना चाहिए, घटाइए तो एक में से घटाइए माइनस माइनस ही प्लस हो जाएगा तो टू आई बचेगा। इसमें से इसको घटाएंगे तो ये बेचारा टपक जाएगा तो जीरो इंटू जे बचेगा। इसमें से इसको घटाएंगे तो ये भी बेचारा टपक जाएगा तो जीरो इंटू के बचेगा। समझ में आ रहा है? एक बार देखिए इसको घटा रहे हैं तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो आई आई जुड़ के टू आई, और ये सेम चीज़ है, सेम चीज़ है तो बेचारा टपक जाएगा। तो ये ए बी वेक्टर आपको पता हो गया। अब इसका मोड निकाल दीजिए, क्योंकि आपको तो लेंथ चाहिए, इसका लंबाई ही चाहिए ना। तो रूट अंडर क्या होता है, दो के स्क्वायर, जीरो के स्क्वायर, जीरो के स्क्वायर, रूट कितना आएगा चार, चार का वर्गमूल तो शून्य दो ही होता है। अब आपको निकालना होगा ए डी, ए डी निकालिए। तो ए डी बराबर क्या जानते हैं आप, ए डी बराबर आप बाद वाला में से पहले वाला, तो O D minus O A. अब ओ डी का मान मतलब डी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, देखिए ई ओ ए है, ई ओ बी है और ओ सी है, ई ओ डी है, तो ओ डी ये है, देखिएगा ठीक से, माइनस आई एक बटा दो और चार, माइनस आई एक बटा दो और चार, ये वाला, ठीक है। और बीच में माइनस और ओ ए का मान देखिए, ये पहला का वाला ओ ए, माइनस एक प्लस एक बटा दो चार, माइनस एक प्लस एक बटा दो और प्लस में चार के कैप। एक बार फिर से देख लीजिए, ये आपका, ये है आपका पहला का पॉइंट जो है ओ ए है, ओ बी है, ओ सी है और ओ डी है, तो रख दिए। अब इसको थोड़ा सा घटा लीजिए, घटाने तो आपको आता ही है, इसमें घटाएंगे तो देखिए ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इस बार ही कट जाएगा, तो जीरो इंटू आई कैप। इसमें से ही जब घटाइएगा तो इस बार ही न कटेगा, सुनिए ये माइनस है और यह भी माइनस है, तो ये जुड़ जाएगा बेचारा, माइनस आधा माइनस आधा, तो माइनस एक हो जाएगा जे कैप। अभी कैसे होगा जोड़ के बता दे क्या, देखिए जोड़ देते हैं, इधर माइनस एक बटा दो जे कैप, ये माइनस में, ये माइनस में एक बटा दो जे कैप। अब जोड़िए लघुत्तम दो, तो जे कैप माइनस ए में माइनस जे कैप, तो कितना आएगा minus two J cap by two, two से टू कटेगा तो कितना आएगा माइनस जे कैप आया ना, इसलिए माइनस जे कैप। आ इसमें से इसको घटाएंगे तो ये तो बेचारा जीरो के कैप रहेगा। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे। तो ये आपका इसका डिटर्मिना मोड मॉडुलस भी निकाल दीजिए, मतलब रूट अंडर जीरो के स्क्वायर माइनस वन के स्क्वायर जीरो के स्क्वायर कितना आएगा, वन के स्क्वायर वन होता है और वन का वर्गमूल तो हमें लगता है वन ही आता है, ठीक है। तो इससे आपका ए डी का मोड निकाल दिए, ए बी का मोड निकाल दिए, मतलब इसका लंबाई जो आया दो और इसका चौड़ाई जो आया एक आया। तो आप बताइए area of, area of rectangle, rectangle A B C D, rectangle है तो क्या कीजिएगा, लंबाई गुने चौड़ाई। लंबाई मतलब देख लीजिए लंबाई किसको, ए बी है, ये लंबाई ए बी है ना, ए बी कितना आया दो आया, तो इसका मान दो गुना एक, दो गुना एक कितना होता है दो, यानी आंसर आपका दो आएगा। अब ऑप्शन आप टिक कर लीजिए कौन सा सही है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर, ठीक है। उम्मीद है आपको बात समझ में आया होगा, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना था। ये जो ये जो vector A vector B vector C नहीं मानना है, इसको ये पोजीशन है, क्योंकि देखिए area of rectangle having vertices A B C, vertices मतलब आप विथ पोजीशन वेक्टर दे ले, ये पोजीशन वेक्टर रहता है, वो ए है, ओ बी है, ओ सी है, ओ डी है, तो आपको O B A B C रख के और ए बी का मतलब ई ई लंबाई निकाल लीजिए, ई लंबाई निकाल लीजिए, क्योंकि आप जानते हैं आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई ए बी का डिस्टेंस निकाल लीजिए, ए डी का डिस्टेंस, दोनों को गुना कर दीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने आपको ये बारह को प्रश्न था जो आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है, बारह को कंप्लीट हो गया, एक्सरसाइज आपका फिनिश है। वेक्टर अगर Ncert की बात करें तो आपका फिनिश हो गया, बट हम आपको बता दें एक एग्जाम में जो बिहार बोर्ड एग्जाम में एक नए टॉपिक आपको पढ़ना पड़ता है, उसको बोलते हैं triple scalar product, triple scalar product, ठीक है। इससे भी बहुत सारा सवाल आता है जो आपका ऑब्जेक्टिव होता है और सब्जेक्टिव होता है, तो ये नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे। ऐसे Ncert में ही आपको देखने को नहीं मिलेगा, फिर भी हम आपको ये टॉपिक पर पढ़ा देंगे ताकि आप एग्ज़ाम के दृष्टि से आपका सही आंसर है, ठीक है। तो अगर आपको समझ में आया हो, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और आप अपना राय विचार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.